Ram Ram, Namaste, Sitaram, जय सिया राम। तो इस Diwali के शुभ अवसर पर मुझे कुछ लोग मुझे बतलाए कि मैं Diwali के बारे में कुछ चंद शब्द कहूँ। तो इस साल मैं दो देश में जहाँ गिरमिटिया लोग को ले गए थे British सरकार, और बहुत से लोग शायद नहीं जानते होंगे कि जब Portuguese लोग वास्को डगामा ने गोवा गया था तो 400 साल पहले हिंदुस्तानी लोग को India से Brazil में Sao Paulo में जाकर बसाया गया था <clears throat> नौकर के तरफ। और दूसरा देश, इस साल मैं उनको पूर्वज को याद करूंगा जिसको British सरकार ने जब एक mutiny हुआ था, कुछ जो Army में हिंदुस्तानी लोग थे जो विरोध किए थे British सरकार के, वो लोग वहां से लेके गए Iran, Iraq और विदेश Egypt। लेकिन जब वो देश वहां पर उनको इनकार कर दिए, तब वहां से वो लेके गए Mexico। जब Mexico ने इनकार कर दिया और ग्वाटेमाला ने इनकार कर दिया, तो उनको लेकर ले जाकर Belize में बसाए। तो इस साल मैं उस लोग जो Brazil में Sao Paulo में रहते हैं और जो Belize में रहते हैं, ये दीपावली उन लोगों को शुभ हो और आने वाला नया साल उनके अच्छा से बीते। दूसरा, मैं बहुत से प्रोग्राम इस हफ्ता मैंने देखा Facebook पे, और मुझे बहुत से लोग Facebook पर भेजाए वीडियोस, कुछ जो प्रेजेंटेशन, डांस हुआ स्कूल पर। तो मैं जितने ही प्रोग्राम मैंने देखा, किसी भी प्रोग्राम में मैं नहीं देखा कि कोई भी व्यक्ति या स्कूल टीचर हो या सनातन धर्म का हो, चाहे आर्य समाज का हो, चाहे संगम का हो, चाहे कोई यूनिवर्सिटी का हो, कोई ये शब्द नहीं बतलाया, कोई बताया ही नहीं कि कैसे Fiji में दीपावली या Diwali शुरुआत हुआ। ये बहुत शर्म के बात है कि Fiji में आज तलक कोई व्यक्ति, आज तलक कोई नहीं लिखा कि गिरमिटिया लोग कैसे Diwali को शुरुआत किए Fiji में।
इस हफ्ते मेरे पास कुछ लोगों ने Caribbean, Trinidad, Tobago, Guyana, Suriname, वहां से मुझे लिखत में भेजे कि वहां पर कुछ लोग ने बहुत अच्छे से, बहुत डिटेल में वो लोग लिखे कि कैसे दीपावली ट्रिनिडाड और टोबैगो में शुरुआत हुआ और जमैका में शुरुआत हुआ। और उस देश में इस हफ्ते कितने ही जो संस्था है सनातन धर्म और जो संस्था और भी है, वो लोग बच्चे को लेकर बतलाए कि Diwali के कल्चर कहां से शुरुआत हुआ और क्या उसके मतलब है या मीनिंग है कि Diwali इन देशों में कैसे शुरुआत हुआ। और ये नहीं कि केवल बस कुछ बॉलीवुड डांस और कुछ बता दिए कि ये Festival of Light है, ये है दीपावली। नहीं, Fiji में खुद हिंदुस्तानी लोग नहीं जानते आज के आजकल के बच्चे कि कैसे दीपावली, Diwali Fiji में शुरुआत हुआ। ये भी लोग नहीं जानते कि Leonidas में जब 1879 में जब हिंदुस्तानी लोगों को ले गए Fiji, तो राम्बी आइलैंड, गीला तव्यूनी, दमोसाउ तालेवु, बाउलेवु मोनेवेनी भित्तर और वोनिंदावा अंदर एकदम भित्तर और दोलो नॉर्थ सिंगाटोका में जेपी बेली के जमीन पर चार पांच जगह हिंदुस्तानी लोग को ले गए। ये बहुत शर्म के बात है कि सनातन धर्म, पुरोहित सभा Fiji के, ब्राह्मण संस्था Fiji के और भी जितने संस्था है, आज तक कोई नहीं बतलाता है कि क्यों और कैसे दीपावली शुरुआत हुआ। बहुत मुश्किल में गोरे लोग हिंदुस्तानी लोग को मौका दिए कि 4 बजे के बाद काम नहीं होगा और वो दीपावली के कुछ ऐसा अवसर पर कुछ खुशहाली मनाए। बाद में कुछ ऐसे गोरा व्यक्ति थे जो बहुत पसंद किए हिंदुस्तानी भोजन और मिठाई कि वो लोग आज ते सब दीपावली को एक रोज छुट्टी देने को तैयार हुए। ये है हकीकत। आज तो कोई नहीं जानता Fiji में कि नारियल के खोपड़ाई में दिया बनाया जाता था रामबी आइलैंड में, गीला तव्यूनी में, बाउलेवू में, सिंगाटोका वैली में। ये तो भूल गए। आजकल के तो बच्चे कोई नहीं जानते कि कैसे दीपावली शुरू हुआ Fiji में। हमारे लोगों को, हमारे लीडर को, सनातन धर्म को, आर्य समाज को, TIC संगम को, जितने और संगम ऑर्गेनाइजेशन है Fiji में, उनको आज शर्म करना चाहिए कि हमारे बच्चे दीपावली का मीनिंग नहीं जानते।
ऐसे बतलाते हैं कि लक्ष्मी पूजन है बस। दीपावली के और भी बहुत मीनिंग है। अगर जो आप 120 साल पहले Fiji में अपने आप को सोचोगे तो ये लक्ष्मी पूजन इस कारण से किया कर, कर, किया करा जाता था, ये नहीं कि वो उनके घर पर 100 मोहर बरस जाए एक साल बाद, लेकिन वो ये प्रार्थना करते थे कि उनके घर में अनाज रहे। वो लोग इतने ही धर्म से पूजा करते थे कि उस गरीब लोगों के घर पर अनाज नहीं कभी कम होता था। वो ये पूजा करते थे कि उनके बेटा और बेटी के शादी और विवाह अच्छा से हो। वो ये प्रार्थना करते थे कि उनके घर पर भोजन रहे। ये नहीं कि आजकल के जमाना में बॉलीवुड डांसिंग हो और कोई मतलब नहीं बताता कि कैसे दीपावली Fiji में शुरुआत हुआ। कुछ कायबीती लोग फेसबुक पर बताते हैं कि वो मिस करते हैं दीपावली का स्वीट्स। वो तो उतने ही जानते हैं गुलगुला और आलू बैंगन के तरकारी और लकड़िया मिठाई। अगर जो कोई कायबीती से आप पूछो Fiji में, चाहे लिंडिया तंबुआ हो, चाहे कमिकमिदा हो, चाहे रंबुका, उनको कोई मतलब पता है ही नहीं कि कैसे Diwali शुरू हुआ। और अफसोस के बात यह है कि हमारे हिंदुस्तानी लीडर आज तक बताए ही नहीं कि कैसे दीपावली शुरू हुआ Fiji में। मैं क्लास 1 से क्लास 8 हिंदुस्तानी प्राइमरी स्कूल पढ़ा, लेकिन मुझे आज तक कोई नहीं बताया कि कैसे दीपावली Fiji में शुरू हुआ। ये जानना जरूरी है कि कितना स्त्री गोरे के आगे खड़ा होकर चिल्लाकर बताए कि मुझे दीपावली के छुट्टी चाहिए। प्रोटेस्ट किए, प्रोटेस्ट मार्च किए, तब दीपावली के अवसर पर छुट्टी देने के CSR और जितने Fiji में और से बहुत भारी प्लांटेशन ओनर्स थे, तब वो दीपावली को कुछ छुट्टी दिए कि वो हिंदुस्तानी दीपावली मनाए। बाद में यही चीज गुजरा जब होली मनाने के शुरू हुआ। तो बाद में यही मैं करूंगा कि जो ये संस्था है, जो स्कूल टीचर है Fiji में, primary school, high school teachers, जो पंडित है, जो Fiji में यूनिवर्सिटी लेक्चरर्स हैं, वो मिलकर एक सिंपल हिंदी और इंग्लिश में लिखें और कम्युनिकेट करें और बच्चों को पढ़ाएं, उनको ज्ञान दे कि कैसे Fiji में Diwali शुरुआत हुआ। मुझे तो ये मालूम हुआ लास्ट ईयर कि कायबीती लोग जाकर हिंदुस्तानी घर पर डिमांड करते थे कि मिठाई दो, नहीं तो पत्थर चला देंगे। ऐसे हुआ था लास्ट ईयर, बहुत जगह हुआ, लेकिन बात दबा दिए।
ये तो धर्म की बात है। ये नहीं कि आपको मिठाई नहीं दिए तो उनके घर पर, हिंदुस्तानी और हिंदू के घर पर पत्थर बरसा दे, उनके घर पर फिर जाकर चोरी करे। तो यही है आज का संदेशा। और मैं भगवान से यही प्रार्थना करूंगा कि जो हिंदुस्तानी लोग Fiji में हैं, उनके कुछ तरह से रोशनी दे। 140 और 4 साल हो गया, वो अंधेरे में है। चार मिलिट्री कू हो गया, लगभग 200 हजार हिंदुस्तानी देश छोड़ दिए। 20 साल बाद तो 10% हिंदुस्तानी लोग रहेंगे नहीं। तो परमपिता परमेश्वर से यही मैं आग्रह करूंगा कि उस गरीब हिंदुस्तानी को वो मदद करे और जितने भी 23 कंट्रीज गिरमिटिया लोग को British सरकार, French सरकार और Portuguese लोग ले गए थे, वो पूर्वज आज जहीं भी हो कि परमपिता परमेश्वर आप उनको भला करे। धन्यवाद। Ram Ram, Namaste, सीताराम। Pravind Kumar, Brisbane, Queensland, Australia.